Hi friends, आप सब कैसे हो? मैं Rashmi styles beauty. आज हम फिर से skin care पे वीडियो लेकर आए हैं। गर्मियों में स्किन बहुत ही ज़्यादा काली हो गई है, स्किन बहुत ही ज़्यादा डल हो चुका है, स्किन पे दाग धब्बे की प्रॉब्लम है, pigmentation, झुर्रियाँ झाइयाँ के Nishan है, acne pimples के Nishan है। तो आज हम एक ऐसा होम remedi लेकर आए हैं, अपनी स्किन को निखार सकते हो, बहुत ही ज़्यादा फेयर बना सकते हो, स्किन पे जितने भी प्रॉब्लम्स होंगे उसे दूर भी कर सकते हो। ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। इस रेमेडी को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप फटाफट से इस रेमेडी को पाँच मिनट में बना के रेडी कर सकते हो। इस रेमेडी को किस तरीके से अप्लाई करना है, मेरे वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, बीच में बिल्कुल भी मत स्किप करिएगा, नहीं तो रेमेडी बनाना नहीं आएगा। तो चलिए हम फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले इस तरीके का बॉल लेंगे रेमेडी बनाने के लिए। इसमें एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर ऐड करेंगे। कॉफ़ी पाउडर मैंने यहाँ पे एक रुपये का पैकेट लिया है, ये लोकल मार्केट में आराम से मिल जाता है। इसमें से हम कॉफ़ी पाउडर सारा ले लेंगे। ये एक ही बार के यूज के लिए होता ही है। स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, स्किन को बहुत ज़्यादा गोरा बनाता है, सनटैन की प्रॉब्लम है तो उसको रिमूव करता है, दाग धब्बे की प्रॉब्लम्स को भी दूर करता है। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट लेंगे आधा चम्मच के करीब चावल का आटा लेंगे। चावल का आटा स्किन को बहुत ही ज़्यादा फेयर बनाता है, स्किन पे दाग धब्बे की प्रॉब्लम है, फाइन लाइन्स wrinkles के निशान है उसको भी रिमूव करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। इसके बाद हम नेक्स्ट लेंगे आधा चम्मच शहद। शहद स्किन को ब्राइट बनाता है, स्किन पे दाग धब्बे के निशान है उसको रिमूव करने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, स्किन को बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग बनाता है। अब इसके बाद हम नेक्स्ट इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब गुलाब जल। अब इन सबको क्या करना है, एक स्पून की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है ताकि आपस में जितने भी इंग्रेडिएंट्स मैंने ऐड किए हैं वो आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए, एक स्मूथ पेस्ट बन के रेडी हो जाए। तो यहाँ पे इस तरीके से पेस्ट बन के रेडी हो चुका है। अब इसके बाद इसे किस तरीके से अप्लाई करना है, पूरे फेस पे पहले फिंगर से अप्लाई कर लेना है इस तरीके से। इसके बाद दस मिनट के लिए बिल्कुल सर्कुलर मोशन में मसाज करना है। इस रेमेडी को अगर आप अप्लाई कर लेते हो ना, आपको पार्लर में जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस रेमेडी को अप्लाई करने से आपकी स्किन पे बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अगर स्किन पे फाइन लाइन्स wrinkles के निशान है, दाग धब्बे के निशान है, pigmentation, झुर्रियाँ झाइयाँ के निशान है, acne pimples के निशान है, मेलाज्मा है, उसको रिमूव करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। ऐसा रेमेडी आपने कभी भी ट्राई नहीं किया, इसे ट्राई करिएगा। आपकी स्किन पे जितने भी प्रॉब्लम्स होंगे उसे धीरे धीरे करके रिमूव करेगा। साथ ही स्किन लूज़ हो गया तो उसे टाइट करेगा। स्किन पे ग्लो नहीं है, चमक नहीं है, आपकी स्किन पे बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा, निखार आएगा, आपका स्किन बिल्कुल glass skin की तरह चमकने लगेगा। इस रेमेडी को अप्लाई करने से आपकी स्किन पे कोई भी हार्म नहीं होने वाला, क्योंकि मैंने इस रेमेडी को पहले यूज किया, मेरे फेस पे बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिला। इसीलिए मैंने सोचा आप सबके साथ इस रेमेडी को ज़रूर शेयर करना चाहिए। इस रेमेडी को अप्लाई करने से स्किन पे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होने वाला। इस रेमेडी को मेरे कहने से पहले यूज करिएगा, तभी आप सबको यकीन होगा। इस रेमेडी को हफ्ते में सिर्फ एक बार अप्लाई करना है। अगर हफ्ते में एक बार हमेशा के लिए अप्लाई करते हो ना, आपका स्किन लंबे टाइम तक ग्लो करेगा, आपका स्किन बहुत ही ज़्यादा ब्राइट हो जाएगा। स्किन पे जितने भी प्रॉब्लम्स होंगे वो भी धीरे धीरे करके रिमूव हो जाएगा। अगर इस रेमेडी को अप्लाई करते हो ना, आपको पार्लर में जाके फेशियल करवाने की, मसाज करवाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने पैसे भी बचा सकते हो। आप घर के ही कुछ सामानों से अपने स्किन को निखार सकते हो, बहुत ही ज़्यादा ब्राइट बना सकते हो। जिस तरीके से मैं मसाज करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल उसी तरीके से मसाज करना है। अगर सही डायरेक्शन में मसाज नहीं करोगे तो स्किन पे अच्छा फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा, अच्छा ग्लो देखने को नहीं मिलेगा। तो जिस तरीके से मैं बता रही हूँ, बिल्कुल उसी डायरेक्शन में मसाज करना है। दस मिनट के लिए नॉर्मल वाटर से फेस को वॉश कर लेना है। तो यहाँ पे मसाज मेरा कंप्लीट हो चुका है। आप सबके सामने ही गीले टॉवल से रिमूव करके दिखाऊंगी और लाइव रिजल्ट। तो यहाँ पे मैं गीले टॉवल से रिमूव करके दिखा रही हूँ, फ़र्क आप सब देख सकते हो मेरे स्किन पे। मेरा स्किन बहुत ही ज़्यादा ग्लो कर रहा है, मेरे फेस पे बहुत ही अच्छा फ़र्क आया है, मेरा फेस बहुत ही ज़्यादा ब्राइट हो गया, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। अगर आप भी इसी तरह से ब्राइट स्किन पाना चाहते हो, glowing skin पाना चाहते हो, स्किन प्रॉब्लम से छुटकारा पाना चाहते हो, तो इस रेमेडी को हफ्ते में एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको फ़र्क देखने को मिल जाएगा। स्किन पे जितने भी प्रॉब्लम्स होंगे उसको दूर करेगा। तब तक के लिए बाय, सी यू.